दादा भगवान की कुछ points हमारे गुरु की। We become what we think, what the mind can conceive it can achieve. हम जो सोचते हैं वैसे ही बन जाते हैं। ये गुरु की एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ज़रूरी आवश्यक पॉइंट है। तुम जो सोचते हो वो तुम बन जाते हो। कभी आपने सुना होगा किसी को ये कहते हुए, अरे साहब बड़ा झंझट है, बड़ा दुख है, बड़ी बड़ी दिक्कत है, कोई काम ढंग से होता ही नहीं है। सुना है कभी आपने? सुना होगा, क्योंकि उनका माइंड ढंग से कभी सोचता ही नहीं है। जो कह रहा है कोई काम ढंग से होता ही नहीं है, वो खुद बेढंगा है। आप देख लेना, भले वो पोज कितना भी अच्छा करता हो, पोज करने में आपको वो बिल्कुल सही लगता होगा, अरे ये तो बिल्कुल सही हैं, अच्छे भले हैं, दिखते भी सही हैं, पर कह रहे हैं कोई काम ढंग से होता ही नहीं है, ये क्या मतलब हुआ? भगवान के राज्य में ना अंधेर है। कहावत लोगों ने बना डाली, भगवान के राज्य में कोई अंधेर नहीं है। In God's world everything is just. हर चीज़ बहुत कायदे से है। तुम जैसा सोचोगे। अच्छा एक बात बताइए, किसान गेहूं बोए, गेहूं का बीज डाले, मक्का निकल आएगी? कोई किसान ने आपको कभी बता दिया हो, आप एक इंक्वायरी फ्लोट करना, पूरे वर्ल्ड में मैसेज भेज देना, पूरी दुनिया में एक किसान आ जाए जो कहे मैंने गेहूं का बीज बोया था और मक्का निकली, आपका माइंड क्या सोच के क्या जवाब दे रहा होगा? अभी कोई ज़रूरत नहीं है मैसेज डालने की, आप बताओ आपका माइंड क्या जवाब दे रहा है? गेहूं का बीज बो, मक्का निकल आएगी, क्या ये संभव है? जैसा करेगा वैसा भरेगा। As you sow so shall you reap. जैसा बोओगे वैसा काटोगे, ये कहावत है। जैसा बोओगे वैसा काटोगे। बोए पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से खाए, कहावत है। कहावतों में मतभेद भी होता है, अंतर भी होता है, कोई मानते हैं कोई नहीं मानते हैं, कोई ऐसे कोई वैसे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। भगवान के राज्य में तो एक चीज़ है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। पर ये सबको दिखता नहीं है, क्योंकि अभी जो लोग बेईमानी कर रहे हैं वो बहुत फल फूल रहे हैं, तो हमको समझ में नहीं आता, हम इस बात को स्वीकार नहीं कर पाते कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। कहाँ हैं कुछ लोग तो खूब गड़बड़ करते हैं फिर भी खूब फल फूल रहे हैं। भगवान ने एक बात कह दी अर्जुन से, हे अर्जुन, गीता में एक कर्म की गति अति गहन है, इसको लोग समझ नहीं पाते।
जन्मों जन्मों के खाते हैं, कोई कैसे कर्म करके आया है, इस जन्म में उसको मिले जुले फल मिल रहे हैं। कहीं वो आदमी दिखने में आ रहा है बेईमान है, लेकिन कहीं वो आदमी सुबह चार बजे जाकर काफ़ी लोगों को दान पुण्य करके आता है, खिला के आता है, गरीबों को कुछ देकर आता है, हमको नहीं पता वो कहानी उसकी। सुबह जब आठ बजे दुकान खोलता है तब हम उसको देखते हैं बेईमान है, पर वो बेईमान। कुरान में एक कथा आती है, एक राजा था, बहुत फल फूल रहा था, बहुत खुशहाल, बड़ा भारी पैसा उसके पास। तो फरिश्तों ने जाकर अल्लाह से शिकायत करी, या अल्लाह, ये जो राजा है कोई बढ़िया आदमी नहीं है, हम इसके बारे में जानते हैं, ये कुछ गलत काम भी करता है। अल्लाह ने जवाब दिया, देखो ये गलत काम जो करता है ना, इसका फल इसको आगे चल के मिलेगा। जन्नत और दोज़ख, उनके यहाँ भी बताया, स्वर्ग और नर्क, जैसा करेगा वैसा भरेगा, वैसे बोला है कुरान में भी। तो जैसा कर रहा है इसका फल इसको आगे चल के मिलेगा। लेकिन क्या है, तुमने वो सीन नहीं देखा इसका, इसका दफ्तर खान सुबह से रात तक खुला रहता है, कोई आओ भूखा नहीं जाता इसके यहाँ से। दफ्तर खान वो जो भंडारा, भंडारा लगा ही रहता है इसके यहाँ, कोई आओ भूखा नहीं जाता इसके यहाँ से। मैं क्या करूँ, मेरा तो नियम है जैसा करेगा वैसा भरेगा। इतना दे रहा है कि मुझे इसको दस गुना होके देना पड़ रहा है, मैं खुद अपने नियम से बंधा हूँ, मैं क्या करूँ। भगवान का जवाब है, अल्लाह मियाँ का जवाब है कि मैं खुद अपने अपने खाते से बंधा हुआ हूँ, मैंने लिख दिया है जैसा करेगा वैसा भरेगा, और ये इतना कर रहा है लोगों के लिए, इसको दस गुना होके मिल रहा है, मैं क्या करूँ बताओ। और ये जो गलत काम कर रहा है इसका फल इसको मिलेगा। पूरी पूरी बात पढ़नी चाहिए। A man is what he thinks about all day long. आप जो सोचते हैं हर समय वैसे ही बन जाते हैं। अब यहाँ एक प्रश्न उठता है, हमारे मन में कभी-कभी बुरे ख्याल आते हैं, निगेटिव आते हैं, कभी-कभी, कभी-कभी डर की फीलिंग आती है, क्रोध भी आता है, लोभ की भी आ जाती है, अहंकार भी आ जाता है, निगेटिव ख्याल भी आ जाते हैं, कहीं कुछ नुकसान ना हो जाए, कहीं ये मर ना जाए, कहीं हमारे साथ कुछ बुरा ना हो जाए, हमें तो आ जाते हैं ख्याल। आदमी वो बनता है जो वो सोचता है।
अब क्या करें, फंस गए, ये तो दिक्कत हो गई, अब कैसे करें। उसके आगे की लाइन है, अगर आपको बुरे ख्याल, निगेटिव ख्याल, गलत ख्याल, अहंकार के, काम क्रोध लोभ मोह के विचार आ भी जाते हैं, आज हमको गुरु मिल गए हैं, गुरु भगवान के इतने शुक्राने हैं जिन्होंने बता दिया कि तुम संकल्प से उन विचारों को काट दो। नहीं, ये सब मेरी चीज़ें नहीं हैं, not my cup of tea, ये मेरे लिए नहीं है। मन में पुराने विचार पड़े थे स्टोर हाउस में, सबकॉन्शियस माइंड में, पुराने, पुरानी फीडिंग के हिसाब से बचपन से कुछ विचार पड़े थे जो अब निगेटिव रूप से निकल रहे हैं, निकल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, निकल रहे हैं, हम नहीं सोच रहे, हम नहीं सोच रहे, ये विचार निकल रहे हैं, निकलने दो इनको, आ रहे हैं, मिलो नहीं, कहीं मेरे साथ ऐसा ना हो जाए, नहीं, तुरंत काटिए, कुछ नहीं, भगवान मेरे साथ है, गुरु मेरे साथ है। स्वामी रामसुखदास जी एक बात बहुत कहते हैं अपने सत्संग में, हर व्यक्ति की हैसियत इतनी नहीं होती कि वो बहुत रुपया दे सके, लेकिन भगवान के यहाँ एक न्याय बड़ा बढ़िया है। तुम्हारे पास सौ रुपये हैं, तुमने दस रुपये दान कर दिए। किसी के पास एक लाख रुपया है, उसने एक हज़ार दान करा, इसका दान छोटा है, तुम्हारा दान बड़ा है। सौ रुपये में दस रुपये दस परसेंट होता है, एक लाख में एक हज़ार एक परसेंट होता है। एक लाख वाले को दस हज़ार दान करेगा तब उतना बराबर बैठेगा, तब बराबर बैठेगा। कितना बढ़िया नियम है भगवान के यहाँ। वो नहीं देखते तुमने कितने रुपए दान करे, नहीं, तुम्हारे पास सौ रुपये हैं, तुमने दस रुपये दान कर दिए, तुम दो, दस रुपये, दस रुपये का टेन परसेंट का तुमको बेनिफिट मिलेगा, तुमको फ़ायदा मिलेगा, तुमको लौट कर मिलेगा। और उसने एक करोड़ में से दस, एक लाख में से दस हज़ार करेगा, तब उसको उसका बेनिफिट मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा, वरना वो एक परसेंट के दान में रह जाएगा। मतलब भगवान ने कर्म की गति को इतना बताया है कि आप बिल्कुल चिंता मत करो, बिल्कुल मत घबराओ। जब गुरु हमारे साथ हैं, उनका ज्ञान हमारे साथ है, हम बढ़ते ही चले जाएँगे, हम आगे बढ़ेंगे, कभी ना रुकेंगे, कभी ना थकेंगे, हम आगे बढ़ते रहेंगे। आंधी आए चाहे तूफान आए, हम आगे बढ़ेंगे।
हिम्मत नहीं हारनी है। एक लक्ष्य ले लो अपना जीवन में। गुरु भगवान एक बात बताते हैं कि दुनिया में तुम्हारा कुछ करने का भाव है, लक्ष्य ले लो और निष्काम भाव से भगवान आपके लिए करता हूँ, उस काम को करते चलो। भगवान मुझे आप चाहिए, भक्ति के मार्ग पर चलना है तो चलो। भगवान मुझे आप चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, बढ़ो। सबके लक्ष्य पूरे होते हैं। दुनिया में जितने लोग हैं अपने अपने लक्ष्य रखते हैं। बस ईमानदारी, सच्चाई, निष्कामता। निष्कामता का मतलब होता है मुझे अपने स्वार्थ के लिए कुछ नहीं चाहिए भगवान, मैं तो बहुतों का भला करना चाहता हूँ। इस भाव को लेकर चलो, अपने लक्ष्य को लेकर, कामयाबी तुम्हारे पीछे चलेगी। समय लगेगा भले, जादू नहीं होता, हर एक के साथ जादू नहीं होता, समय लगता है। तुम निगेटिव सोचोगे तुम्हें लौट के निगेटिव मिलेगा। सोचोगे मतलब फिर वही बात ध्यान दीजिएगा, मन में बात आ सकती है, हमें मिलना नहीं है, उसको उसी समय काटना है। नहीं नहीं ये मुझे नहीं सोचना है, नहीं नहीं कुछ गलत नहीं होगा, नहीं नहीं गुरु है ना मेरे साथ, भगवान है ना मेरे साथ, कुछ नहीं होता, ये सब बेकार की बात मन में आती है, हटो हटो हटो, हटाओ हटाओ, बेकार की बात। स्वामी राम सुखदास जी एक, एक और बात बताते हैं। तुमको दृश्य याद आ रहा है, कोई मान लीजिए आंख बंद करके हम लेटे हैं, कोई दृश्य याद आने लगा, डर का सीन याद आने लगा, कोई मैं तरह तरह के डर के सीन आते हैं लोगों को याद, तो क्या करो, आंख खोलो उसी समय और पलकों को झपक लो, फट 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 पलकों को झपक लो, सीन कट जाएगा। करके देखिएगा कभी, मैंने बहुत बार करके देखा है, सीन कट जाता है। और अगर फिर भी याद आ रहा है, फिर याद आ रहा है तो फिर उसको कर लो, दस बार कर लो, भले पलकों को झपक लो, दस बार कर लो, सीन कट जाएगा। तो निगेटिव थिंकिंग आ सकती है, बुरे विचार आ सकते हैं, खराब विचार, निगेटिव थिंकिंग आ सकती है, बेकार की बातें मन में आ सकती हैं, लेकिन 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 हमें उनको काटना आना चाहिए। काटना गुरु सिखाते हैं हमको। तुम बस कह दो नहीं बकवास है, मन में है, मेरे में नहीं है, मैं तो आत्मा हूँ, आत्मा में कोई विचार होते क्या? मन में विचार होते, मन में हूँ नहीं। बोल दो साफ, मन में हूँ नहीं। मन बोलेगा वाह क्या बात है, हैं? आज हीरो हो गए तुम, कल तक तो मैं हीरो था, तुम जीरो थे, आज तुम हीरो हो रहे हो, मुझे जीरो कर रहे हो। देख रहे हैं, सुन रहे हैं? मन बोलेगा बेटे कल तक तो मैं हीरो था, तुम जीरो थे, जो मैं चाहता था तुम सोचते थे, आज तुम हीरो हो गए, मुझे जीरो कर रहे हो। मतलब मन मन कुछ नहीं होता, मैं आत्मा हूँ, जीरो कर दिया ना अपने मन को। अच्छा बेटे अभी देखता हूँ मन क्या करेगा, रिवोल्ट करेगा और लाएगा विचार। आप डरना मत, बस एक बात याद रखना, कृपा करे जो आपनी तो गुरु का शब्द कमाए।
कृपा करे जो आपनी तो गुरु का शब्द कमाए। गुरु का शब्द, गुरु का शब्द क्या है? तुम गुरु की बात मानो। गुरु को मानते हैं, गुरु की नहीं मानते हैं, काम नहीं बनेगा। गुरु को मानो तो गुरु की भी मानो तो काम बनेगा। People are always blaming their circumstances for what they are. आज हम जो भी हैं, हालात ठीक नहीं थे, परिस्थिति ठीक नहीं थी, हमारे माँ बाप ठीक नहीं थे, तालीम ठीक नहीं थी, उन पे पैसा नहीं था, कुछ कुछ ज़्यादा जानते नहीं थे, ज़्यादा होशियार नहीं थे, लोग हमें अच्छे नहीं मिले, परिस्थितियाँ ख़राब थीं, गरीब थे हम, कुछ था नहीं हमारे पास, क्या करें, लोग ठीक नहीं मिले, लोगों ने हमें धोखा दे दिया, बड़े लोग बेईमान मिले, दुनिया में सब 420 हैं, सब गड़बड़ है, कुछ ठीक नहीं है। क्या आप राइज कर जाओगे ऐसी बातें सोच सोच कर? People are always blaming their circumstances for what they are. आज हम जो कुछ हैं, हालात और परिस्थिति ठीक नहीं थे। लेखक कहता है I don't believe in circumstances. हमारे गुरु भी यही बात कहते हैं, परिस्थितियों को दोष मत दो, तुम आगे बढ़ो। तुम हिम्मत नहीं हारो, तुम आगे बढ़ो। दादा भगवान ने इतना मोटिवेट किया है, मैं ज़्यादा उस बारे में बात नहीं करना चाहता, इतना ज़्यादा मोटिवेट किया है लोगों को, क्योंकि दादा भगवान का जो लास्ट में जो नारा था वो तो यही था कि तुम आत्मा हो, अहम ब्रह्मास्मि तत्वमसि, मैं ब्रह्म हूँ, तुम भी वही हो, मुक्ति हासिल करो। तो अब क्या है ना, उस सब्जेक्ट में हम जाएंगे तो सब्जेक्ट चेंज हो जाएगा, अभी हमारा सब्जेक्ट दूसरा चल रहा है। तो उनकी वो बात लेते हैं जो शुरू में उन्होंने ली कि तुम खुद मेहनत करोगे तो कामयाबी से तुम्हें कोई रोक नहीं सकता, लेकिन तुम खुद दोष दोगे दूसरों को तो तुम्हें कोई कामयाब कर नहीं सकता। किसी को दोष मत दो, तुम आगे बढ़ो, तुम अपनी मेहनत करो। लोगों ने ऐसा करा, लोगों ने वैसा करा, लोग तो करते ही ऐसा और वैसा हैं, लोगों से आप क्या चाहते हो? तो आप अच्छे हो, जग कैसा, जग मोसा, आप जैसे हो वैसी सामने वाला है। अच्छे को अच्छे ही मिलते हैं, चोरों को सारे नज़र आते हैं चोर, संतों को सारे नज़र आते हैं संत। अब आप कौन हो? सॉरी, <laughs> मैं आप, आपसे नहीं कह रहा हूँ, मैं आपको दोष नहीं दे रहा हूँ, ये तो गुरु के वाक्य हैं, गुरु के वाक्य हैं। जग कैसा, जग मूसा, जग कैसा है, जग मेरे जैसा है।
हरा चश्मा पहनकर मुझे कैसा दिखाई देगा? हरा पहनोगे तो हरा दिखेगा, लाल पहनोगे तो लाल दिखेगा, राइट? अब सेट हो गया, अब सबकॉन्शियस माइंड में फीडिंग हो गई। As you sow so shall you reap. किसान जब बीज बोता है, अगर मान लीजिए वो कांटों के बीज बोता है, कांटों की झाड़ी के, तो क्या निकलेगा वहाँ पर? गेहूँ, बाजरा, जौ, मक्का, ज्वार, है ना, चरी गाय के लिए चारा। कांटे की झाड़ी के बीज बोएगा तो क्या निकलेगा? कांटे की झाड़ी। कितनी भी फर्टाइल लैंड हो, कितनी भी बढ़िया लैंड हो, शरीर हमको बहुत बढ़िया मिला, भगवान की बड़ी कृपा रही, लेकिन किए हमने गलत काम। खेती बहुत, खेत बहुत बढ़िया है, फर्टाइल है, उपजाऊ है, किसान ने बो दिए कांटों की झाड़ी। अब तो एक कहावत बनी, as you sow so shall you reap, जैसा बोओगे वैसा काटोगे। तो कोई किसान उसमें गेहूं बोता है तो उसको गेहूं मिलता है। अब human mind is more fertile, कह रहे हैं जो ह्यूमन माइंड है वो और ज़्यादा उपजाऊ है। आप जैसा सोचते हो, बोते भी नहीं हो, सोचते हो वैसा ही होने लगता है। किसान सोचे मेरे खेत में गेहूं हो जाए, मेरे खेत में गेहूं हो जाए, हो जाएगा? बीज बोना पड़ेगा तभी तो होगा। यहाँ तो बीज बोने की ज़रूरत नहीं है, आप सोचो और हो जाता है। संकल्प की सृष्टि है ये। जैसा संकल्प करोगे वैसा तुम्हारे सामने आएगा। आज तो जिधर जाओ ना बड़ी भीड़ होती है, जिधर जाओ ना बड़ी भीड़ होती है। दो उदाहरण मेरे सामने अभी पीछे आए हैं, पीछे सत्संग करने यहाँ से प्रेमी जा रहे हैं ना, तो एक आके बोले हमने जाते में सोचा कि रास्ते खाली मिलेंगे, सुबह का टाइम है, कहते ही हैं सब लोग सुबह सुबह जाओ तो रास्ते खाली मिलते। उन्होंने बोला, दूसरे ने, एक तो गए, आते में बोला अब तो चार घंटे से कम नहीं लगेंगे, और ठीक चार घंटे में वो यहाँ पहुँचे। और जाते में उन्होंने सोचा था तीन सवा तीन, तीन सवा तीन घंटे के अंदर पहुँच गए थे। दूसरे गए एक दूसरे शहर, चार घंटा लगता है जी वहाँ पहुँचने में, बड़ी भीड़ होती है रास्ते में। तो मैंने कहा सुबह सुबह जा रहे हो तो भी नहीं, सुबह तो तीन घंटे पहुँच जाएंगे। चल पड़े वो। मैंने एक मैसेज करा, आते में तुम्हें सारे रास्ते खाली मिलेंगे, ऐसा भाव रखना, ऐसा सोचना, आते में भी तुमको सारे रास्ते खाली मिलेंगे, अभी जितने में पहुंचोगे उतने में ही लौट के आ जाओगे। और कमाल की बात देखिए, मेरी कोई इसमें बड़ाई नहीं है, ये सब विचारकों का और हमारे गुरु का जो कहना है, ये सब हमारे गुरु की बड़ाई है, जिन्होंने ऐसे विचार दिए। लौटते में उनको सवा तीन, जाते में सवा तीन, लौटते में पूरे सवा तीन।
सड़क वहाँ नहीं है, सड़क यहाँ है। पता है आपको, सड़क यहाँ है। ये कई विचारकों की आप किताब पढ़ के देखिए, किताबें पढ़, किताबें भरी पड़ी हैं इस बात के ऊपर। दुनिया बाहर नहीं है, दुनिया यहाँ है। बाहर तो केवल अभिव्यक्ति है। फलाने रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं कभी, पुराने ज़माने की आपको बता रहा हूँ, तो बड़ा अच्छा खाना मिलता है। आज जा रहे हैं, आज पता नहीं क्यों मन में ऐसा आ रहा है अच्छा नहीं मिलेगा, और अच्छा ही नहीं मिला। मन में आ रहा था काट सकते थे ना, पर जब तक गुरु नहीं थे जीवन में, तो गुरु नहीं थे तो काटना आता नहीं था। क्योंकि इन्होंने भी तो कहा दूसरे वालों ने, जाते में कम टाइम लगता है, आते में ज़्यादा लगता है। तो एक मैसेज कमाल कर गया, हमारे गुरु कहते हैं, हमारे गुरु कहते हैं जैसा तुम सोचोगे वैसा होगा। लौटते में सारे रास्ते खोले, बोले एक जगह जाम नहीं मिला, एक जगह आराम से चलते चले आए हम। भीड़ तो थी, लौटते में भीड़ थी, पर हम आराम से चलते चले आए और टाइम उतना ही लगा, क्योंकि जाते में एक फाटक बंद मिल गया था तो सवा तीन ही घंटे लगे। आते में फाटक खुला मिला लेकिन भीड़ थी, सवा तीन घंटे लगे। तो अगर हम कुछ चाहते हैं जीवन में, भगवान को चाहते हैं, एक अच्छा इंसान बनना चाहते हैं, बड़ा आदमी, पैसे वाला कुछ बनना चाहते हैं, तो उसके लिए हमको लगातार मेहनत करनी पड़ेगी, लगातार। भक्ति में मार्ग में चलें तो, सत्संग के मार्ग में चलें तो, संसार के मार्ग में चले तो, कुछ बनना है, करना है, पाना है तो, पैसे वाला बनना है तो, हर एक चीज़ जिसको जो चाहिए उसको उस मार्ग पर मेहनत करनी पड़ेगी। आप दो गोल एक बार में रख सकते हो, मैं भगवान की तरफ भी बढ़ूं, सत्संग में भी बढ़ूं और संसार में भी मुझे ठीक ठीक अच्छी तरह जीने का मन करता है। मेरा भी मन करता है मेरे पास पैसा हो, मेरा भी मन करता है मैं अच्छी तरह रहूं, मेरा भी मन करता है मेरे पास अच्छी चीज़ें हों, मन करता है भाई लोग हैं, अब सब तरह के लोग हैं, है ना। यहाँ बैठे हैं आप कहेंगे नहीं नहीं हमारा तो मन करता है हमें भगवान मिले। बात करोगे बाहर जाके कुछ और हो जाओगे आप। डबल गेम मत खेलो, चार सौ बीसी मत करो, सच्चे इंसान बनो। हाँ जी बिल्कुल सही बात है, हमारा भी मन करता है हम अच्छे से रहें, हमारे पास भी थोड़ा अच्छा घर हो, अच्छा सब कुछ हो, गाड़ी भी अच्छी हो, परिवार हो, ये सब सब चीज़ें अच्छी हो, ठीक है, कोई बात नहीं है इसमें। आप भगवान का भजन करो, भगवान से प्रेम बढ़ाओ और भगवान से कह दो कि मेरा तो मन करता है संसार में, तो आप संसार की सेवा करो, सबके लिए जियो, सबके काम आओ, देखो कामयाबी आपके कदम चूमेगी, तुम्हारे कदम चूमे ये दुनिया सारी, सदा खुश रहो, ये दुआ है हमारी, गुरु की तो ये दुआ है। लेकिन अगर भगवान नहीं मिले तो सब गुड़ गोबर हो गया, सब बेकार हो जाएगा।
यहीं का यहाँ का यहीं रह जाएगा, सब धरा रह जाएगा, साथ कुछ नहीं जाएगा। ये गुरु की बात हमको समझनी पड़ेगी, साथ कुछ नहीं जाएगा। करने का मन करता है करो, अच्छी तरह रहने का मन करता है कोशिश करो, मेहनत करो। पैसा चाहिए मेहनत करो, ईमानदार बनो। बेईमानी का पैसा फलेगा नहीं, ज़्यादा दिन नहीं टिकेगा, बीमारी में निकल जाएगा, वकील, कोर्ट केस, कचहरी, हॉस्पिटल, कहीं ना कहीं निकल जाएगा। देखा गया है लोग कर्जे में आ जाते। पीछे बहुत सुना कोविड के समय में, बड़े अच्छे पैसे वाले थे कर्जे में आ गए, बड़े अच्छे पैसे वाले थे कर्जे में आ गए। कुछ लोगों ने कहा नहीं हमारा तो ठीक चलता रहा, कुछ लोगों ने कहा हम तो पहले कम वाले थे ज़्यादा वाले हो गए। ये कौन है सब? ये सब क्या हो रहा है? सोच और कर्म, सोच और कर्म ये सामने आते हैं। आगे उदाहरण देते हैं, एक पानी का जहाज़ है, आप हाथ बांध के बैठ जाओ तो कहाँ पहुँचेगा? हाथ बांध के उसमें कैप्टन है, उसको चलाना है पानी के जहाज़ को, आगे स्टेयरिंग है, पूरा इंजन उसके सामने सब चीज़ है, पता नहीं कहाँ पहुँचेगा। और स्टेयरिंग को ठीक चलाता रहेगा, कंपास देखता रहेगा मुझे किधर जाना है, मेरा लक्ष्य किधर है, और उसी रास्ते पर चलता जाएगा तो मंजिल तक पहुँच जाएगा। इसी तरह हम सब का जीवन एक पानी के जहाज़ की तरह है। कंट्रोल हमारे हाथ में है और कंट्रोलिंग पावर हमको मिलती है गुरु से। हमारे जीवन में गुरु होते हैं, हमारा जीवन बेहतर होता चला जाता है। आज ज़्यादातर लोग, 80% लोगों के लिए गारंटी से बोल सकता हूँ, यहाँ जो बैठे हुए हैं, आपका जीवन पहले से बेहतर अवश्य हो गया होगा। 80%, बीस परसेंट, बीस परसेंट वो लोग हैं जो गुरु की बात सुनते ही नहीं है, एक कान से सुनी दूसरे से निकाल दी, ध्यान नहीं देते। सत्संग में आए, बैठे, खाया पिया, खिसके, मतलब के यार किसके। सत्संग में आए, बैठे, सुना, खाया पिया, खिसके, मतलब के यार किसके, कहावत है। तो वो 20% लोगों की बात नहीं कर रहे, पर 80% वो लोग हैं जिनका जीवन बहुत बदल गया है। सारे शुक्राने गुरु के हैं। आगे कह रहे हैं 30 दिन का एक अपना टारगेट बनाओ, आप जो चाहते हो, है ना। हम भजन करते हैं, इतनी माला करते हैं, माला बढ़ानी है हमको। हम सत्संग में जाते हैं, सत्संग सुनते हैं, सत्संग और बढ़ाना है हमको, हमें सत्संग करना है। गुरु ने कहा जाकर सुनाओ दो चार लोगों को। अपनी कॉलोनी में हमने टाइम बनाया, बड़ी मुश्किल से लोग टाइम निकालते हैं, बड़ी मुश्किल से टाइम निकाल कर आपको देंगे। अच्छा बहन जी आ जाना 15 मिनट को, टाइम नहीं है, 15 मिनट को आ जाना।
कीर्तन भजन कर देना, चलो अच्छा है, टाइम अच्छा पास हो जाएगा। आपको बड़े भद्दे भद्दे कमेंट्स मिलेंगे। जब आप नया सत्संग शुरू करने चलोगे किसी नई कॉलोनी में जहाँ लोग आपको नहीं जानते, आपको इग्नोर मार देंगे एकदम। आप मंदिर में वहाँ के कोई छोटा मोटा मंदिर जाके बैठ गई, कीर्तन करने लगी तो अकेली करती रहोगी साल भर तक। <laughs> मतलब अतिशयोक्ति है, मतलब ज़्यादा ऐसे करके बोला है। हो सकता है दो तीन दिन बाद कोई आके बैठ जाए, माता जी और माता जी कहाँ से आई हो तुम? वहाँ से, दूसरे शहर से आई। अच्छा, वहाँ कौन कौन थे, ये था वो, तो शुरू हो जाएंगे संसार। माता जी भजन भजन करो, चलो अब ये गुरु का गाते हैं हम, चलो ऐसे, हाँ चलो तुम गाओ, मैं काम है मुझे जा रही हूँ। फालतू बातें करनी है, सास बहू की बुराई भलाई करनी है तो बैठ जाओ, भजन गाना है तो चलो उठो आगे बढ़ो, बहुत काम है। और सास की बहू की बुराई में काम नहीं है। ऐसे होता है संसार। कोई नहीं, हमारा क्या, हमारे क्या जा रहा है। हमारे गुरुजी जब सत्संग, फर्स्ट गुरुजी दादा भगवान जब सत्संग स्टार्ट करा तो पार्क में एक आदमी बैठा हुआ था बेंच पर, उसके साथ थोड़ी सी बातचीत हुई बस। वो भी अखबार पढ़ रहा था, वो इंटरेस्टेड नहीं था उनकी बात सुनने में, लेकिन वो लगे रहे, क्योंकि वो भी आता था पार्क में बैठ के अखबार पढ़ता था, वो भी कुछ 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 बोलते रहते थे। धीरे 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 समय लगता है। और आज पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में दादा भगवान का सत्संग हो रहा है, पूरी दुनिया में, सारे सारे कंट्रीज़ में। हम लोग नहीं जानते उनको, हम लोग नहीं जानते, पर दादा भगवान से जितने लोग बने, उनके आगे बनते गए, उनके आगे बनते गए, उनके आगे बनते गए, तो ऐसे करके पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है सत्संग। एक व्यक्ति से शुरू हुआ। गुरु भगवान के अनंत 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 शुक्राने।